नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, RRB Technician भर्ती 2024 संबंधित सबसे बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। पोस्ट आपकी 9144 से बढ़कर हो चुकी है 14298 और साथ ही साथ यहाँ पर दोबारा मौका दिया जा रहा है। एक तो न्यू कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं, सेकंड जिन्होंने पहले से आवेदन कर दिया है वो आरआरबी चेंज कर सकते हैं, पोस्ट प्रेफरेंस चेंज कर सकते हैं। पहले 18 टाइप की पोस्ट थी, अभी ये पोस्ट बढ़ाकर कर दी है 40 टाइप की पोस्ट। देखते हैं पूरा नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में बात कर रहे हैं। योग्यता वगैरह सब कुछ बदली गई है, जब नई पोस्ट को ऐड किया गया है तो और कुछ योग्यता ऐड की गई है। तो डिटेल में देखते हैं कब आपके दोबारा आवेदन स्टार्ट हो रहे हैं और ये आप अपनी आरआरबी वगैरह चेंज कर पाएंगे और कितने पद बढ़े हैं, 14,298 हो चुके हैं। ये देखिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिसमें बात हुई कि आपके 9144 जो वैकेंसीज हैं जिसमें 18 कैटेगरी की पोस्ट थी, अभी यहाँ पर 22 कैटेगरी और ऐड करते हुए 14,298 वैकेंसीज हो चुकी है। आप कहेंगे ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये कहाँ मिलेगा जिसमें बढ़ी हुई पोस्ट के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में वर्णन है, क्या ये ऑफिशियल है या फिर ऐसे ही बात कर रहे हैं? तो ऑफिशियल साइट पे चलते हैं। अब रियलिटी चेक करें, उससे पहले अपने खुद की आपको रियलिटी चेक करनी है कि आपकी तैयारी कैसी है। आप तैयारी कर रहे हो टेक्नीशियन की, क्या वाकई में आप जो तैयारी कर रहे हो उसके अनुरूप आपको रिजल्ट मिलेगा? ऐसे तो आपको प्रीवियस ईयर के पेपर हैं वो अटेम्प्ट करने हैं मॉक फॉर्मेट में। कहाँ मिलेंगे? टेक्स्ट बुक में। टेक्स्ट बुक में Pass Pro ज्वाइन करना, TTGK कूपन कोड अप्लाई करने पर 12% Discount मिल जाएगा। ईयरली Pass Pro है, एक साल की वैलिडिटी में जो भी एग्जाम आए, टेक्नीशियन का आ जाए, एएलपी का आ जाए, एनटीपीसी का आ जाए, ग्रुप डी का आ जाए, जेई का, सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट आप दे दे पाएंगे। और Pass Pro की खासियत यही है कि प्रीवियस ईयर के पेपर भी यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। स्मार्ट तरीके से अटेम्प्ट करना टेस्ट, उनका एनालिसिस करना है, कहाँ कहाँ गलतियाँ हो रही, समय रहते सुधार करते हुए तैयारी करेंगे तो आपका ज़रूर सिलेक्शन होगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, न्यू कैंडिडेट को पता नहीं कैसे Pass Pro ज्वाइन करना है, डेमो वीडियो चेक कर लेना। I think यहाँ पर 2 वर्ष का Pass Pro आपके लिए किफ़ायती रहेगा, लगभग 320 रुपये की प्राइस में एक साल में पड़ जाएगा TTG के कूपन कोड से, ठीक है। अब अपन नोटिफिकेशन की बात कर रहे हैं, आरआरबी गुवाहाटी की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर आप देखेंगे 22 अगस्त को आज ही CEN number zero two oblique दो हज़ार चौबीस यानी टेक्नीशियन रिक्रूटमेंट के रिगार्डिंग कोरिजेंडम और एडेंडम दो चीज़ ऐड हुई हैं, संशोधन भी हुआ है और कुछ चीज़ जोड़ी भी गई है पोस्ट। तो वहाँ ये जो आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है बिल्कुल ऑफिशियल है। अब देखते हैं डिटेल में इस पूरे नए नोटिस के बारे में। रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड्स है वो पब्लिश्ड CEN number zero दो ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस, सभी को पता है 9144 वैकेंसीज पर आपका शुरुआती नोटिफिकेशन आया था जिसमें 18 कैटेगरी की पोस्ट, ये आपका शुरू में नोटिफिकेशन था जहां पर 18 कैटेगरी की पोस्ट थी। अलग-अलग आप इसमें आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन देखेंगे। इन 18 कैटेगरी पोस्ट में नीचे RRB wise वैकेंसीज का विवरण है। अभी यहाँ ये बोल रहे हैं एक रिव्यू किया गया और जिसमें डिमांड को ध्यान में रखते हुए वर्कशॉप और जो पीयूईज की डिमांड आई थी वो उसके अनुसार 22 कैटेगरी यहाँ पर और ऐड करके ये वैकेंसीज बढ़कर हो गई हैं चौदह हज़ार दो सौ अट्ठानवे। कहने का मतलब पाँच हज़ार एक सौ चौवन वैकेंसीज बढ़ चुकी है। अब नीचे बता रहे कम्युनिटी वाइज कैटेगरी वाइज पूरा विवरण है आपका। एक नया रिवाइज्ड वैकेंसीज की डिटेल यहाँ पर नीचे दी गई है। जो बढ़ी हुई वैकेंसीज है वो कहाँ पर बढ़ी है, कितनी बढ़ी है। पोस्ट पैरामीटर है जिसमें आपको क्वालिफिकेशन, प्रत्येक पोस्ट के लिए अलग क्वालिफिकेशन रहता है। मेडिकल स्टैंडर्ड, सूटेबिलिटी पोस्ट है जो पीडब्ल्यूबीडी वालों के लिए है कि नहीं है, वो नीचे आपको देखने को मिलेगा। अपन बात करेंगे उसकी भी ब्रीफली। अब नेक्स्ट देखिएगा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है चार number, educational qualification and medical standard PWBD attributes being different for some new category of post added for workshop and PUs under CN number दो दो हज़ार चौबीस and opportunity will be given to fresh eligible candidate to apply against CN number zero दो दो हज़ार चौबीस। यानी यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कुछ पोस्ट की अलग है, मेडिकल स्टैंडर्ड अलग है, कुछ पोस्ट में पीडब्ल्यूबीडी वाले एलिजिबल है। तो इनको ध्यान में रखते हुए यहाँ पर दोबारा से फ्रेश कैंडिडेट का आवेदन है वो मांगे गए हैं। तो ये एक नई चीज़ देखने को मिल रही है। इससे पहले एएलपी में वैकेंसीज बढ़ी थी लेकिन उसमें आपने आरआरबी चेंज किया था, लेकिन इसमें पोस्ट भी बढ़ा दी है। वैकेंसीज के साथ में पोस्ट इंक्रीज हुई तो काफ़ी पोस्ट में एजुकेशन क्वालिफिकेशन अलग है। सो यहाँ पर एक दोबारा नए फॉर्म भी डलने स्टार्ट हो जाएंगे। The link for submission of online application for the fresh eligible candidate will be live shortly for a period of पंद्रह डेज। तो पंद्रह दिन के लिए नए सिरे से आवेदन है वो शुरू हो जाएंगे। नए सिरे से का मतलब ये नहीं कि जिन्होंने पहले आवेदन कर दिया उनको दोबारा करना, नहीं, उनको तो केवल आरआरबी चेंज करना चाहिए तो वो कर सकते हैं, नहीं तो वही कैंडिडेट आवेदन दोबारा नए सिरे से करेंगे जिन्होंने इससे पहले टेक्नीशियन में आवेदन नहीं किया है, तो पोस्ट बढ़ी है तो वो आवेदन अब कर सकते हैं। और जिन्होंने पहले कर दिया है उनको क्या अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तो आप देखेंगे एग्जाइटिंग कैंडिडेट जो ऑलरेडी यहाँ पर आवेदन कर चुके हैं उनको आरआरबी चेंज करने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आरआरबी में आपको पता है जोनल रेलवे आता है तो उसको भी वो प्रेफरेंस दे पाएंगे उसके तहत। और आरआरबी के अंतर्गत जो भी वेरियस कैटेगरी पोस्ट है उनको भी वो प्रेफरेंस या नई जो पोस्ट ऐड हुई है उनको दोबारा वो नई सिरे से प्रेफरेंस दे पाएंगे। The link for modification for the existing eligible candidate, एक तो जो नए सिरे से कैंडिडेट आवेदन करेंगे पहली बार उनके लिए पंद्रह दिन का विंडो खुलेगा और आरआरबी चेंज करने का भी पंद्रह दिन का दोबारा जैसे ही अपडेट आएगा तो टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। सबसे पहले लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, टेलीग्राम चैनल वहां से ज्वाइन कर लेना। बाकी टर्म और कंडीशन टेक्नीशियन जीरो दो ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस की सेम रहने वाली है। अब ये आपका लेटेस्ट अपडेट है। नीचे आप देखेंगे तो RRB wise वैकेंसीज देखने को मिलेगी। साथ ही साथ जो वैकेंसीज में पोस्ट ऐड की गई है ना, पहले अट्ठारह पोस्ट थी, अभी उन्नीस से स्टार्ट हो रही है, बाईस पोस्ट और ऐड की गई है और चालीस तक जा रही है। जैसे कि इसमें टेक्नीशियन ग्रेड थ्री टेलीकम्युनिकेशन की पोस्ट ऐड की गई है जो कि लेवल टू की पोस्ट है। तो सभी पोस्ट का आप लेवल देखेंगे तो लेवल टू, ये सभी पोस्ट आपको लेवल टू की देखने को मिल रही है। इससे पहले जो अट्ठारह टाइप की पोस्ट थी ना उसमें टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल की पोस्ट थी लेवल फाइव की। बाकी सभी आप पोस्ट देखते हो तो वो भी लेवल टू की ही थी।
कहने का मतलब लेवल फाइव की इसमें कोई पोस्ट ऐड नहीं की गई है, लेवल टू की यहाँ पर पोस्ट ऐड की गई है, जिसमें कुछ योग्यताएं आप देख सकते हो, अलग अलग पोस्ट है। Technician grade three carpenter, technician grade three diesel electrical workshop, technician grade three electricals, और इसके साथ साथ इनमें मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप देखेंगे, जैसे यहाँ पर मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ और साथ में आईटीआई आपको चाहिए। आईटीआई आपके इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, electronics mechanic, wireman, electrical fitter में है तो चलेगा, नहीं तो मैट्रिकुलेशन और अप्रेंटिसशिप है तो चलेगा। इसके अतिरिक्त इस पोस्ट में आप देखेंगे फिजिक्स एंड मैथ्स और करके दे रखा है ना बी में, ट्वेल्थ आपने फिजिक्स और मैथ्स के साथ कर रखी है तो इस पोस्ट के लिए, ये 19 नंबर वाली पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो। आप कहेंगे तो ट्वेल्थ फिजिक्स मैथ्स वालों के लिए अलग से वीडियो डाल देंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट यहाँ पर आप education qualification technician grade three carpenter की देखेंगे तो मैट्रिकुलेशन आईटीआई मांगी गई है या एक्ट अप्रेंटिसशिप है, और आईटीआई भी जिसमें ट्रेड है आपके कारपेंटर या फर्नीचर कैबिनेट मेकर का, सभी आईटीआई वाले एलिजिबल नहीं है, अलग अलग ट्रेड वाइज है यहाँ पर। Technician grade three diesel electrical workshop है, इसमें आप देखेंगे मैट्रिकुलेशन टेंथ और आईटीआई यहाँ पर मांगी गई है इलेक्ट्रीशियन, ऑटो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स वायरमैन में, ठीक है, इसमें और एक्ट अप्रेंटिसशिप है तो भी चलेगा। टेक्नीशियन ग्रेड थ्री, इस प्रकार यहाँ पर जितनी भी आप पोस्ट देख रहे हो नई पोस्ट ऐड की गई है, सभी में टेंथ आईटीआई है। एक पोस्ट थी जिसमें आपके ट्वेल्थ फिजिक्स मैथ्स है तो भी चलेगा, बाकी सभी में ट्वेल्थ आईटीआई। अब आईटीआई सभी आईटीआई वाले एलिजिबल नहीं है, आईटीआई में भी सभी के लिए अलग अलग विशेष ट्रेड यहाँ पर रहने वाली है। तो technician grade three electronics mechanics आप देखेंगे तो इसमें भी इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स या मैकेनिक पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका आईटीआई हो या फिर अप्रेंटिसशिप हो। ग्रेड थ्री ब्रिज में आप देखेंगे तो इसमें आपकी आईटीआई मांगा गया है फिटर और वेल्डर, फिटर या वेल्डर में। नेक्स्ट यहाँ पर technician grade three diesel mechanic आप देखेंगे तो उसके अनुसार आईटीआई है। तो सभी technician grade three mechanic workshop, technician grade three multi skilled fitter, तो यहाँ पर आपकी ट्रेड है जो फिटर, वेल्डर या मैकेनिस्ट है तो आप चलेगा। ग्रेड थ्री शेल है, शेल में आपके एक्ट अप्रेंटिसशिप या फिर आईटीआई फिटर या वेल्डर में है तो चलेगा। ग्रेड थ्री फिटर मैकेनिकल है, इसमें भी यहाँ पर ट्रेड फिटर और मैट्रिकुलेशन, जैसे ही आप वहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालेंगे ना, आपने आईटीआई किसमें कर रखी तो आपके सामने जो भी पोस्ट है वो शो हो जाएगी, किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल है। इस प्रकार आपको बार बार देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके बाद आप देखेंगे रिगर है तो इसमें भी आपके फिटर या रिगर में मांगी गई है रिग में। और उसके बाद टर्नर, ये ट्रेड टर्नर में आपके आईटीआई हो। उसके बाद ब्लैक स्मिथ, तो इसमें आपकी फॉर्जर एंड हीट ट्रेटर में आईटीआई कर रखी हो, उस केस में ये एलिजिबल रहेगा।
और एस एन टी के केस में यहाँ पर यही सेम हो गया। उसके बाद मैकेनिस्ट है और मैकेनिस्ट इस प्रकार से आप क्रेन ड्राइवर, क्रेन ड्राइवर में भी आपके आईटीआई हो मैकेनिक मोटर व्हीकल में या फिर material handling equipment cum operator में आईटीआई हो। उसके बाद मिलराइट, मिलराइट में आपके लिए आईटीआई यहाँ पर मांगी गई है। Millwright maintenance mechanic, mechanic tools maintenance, mechanic advance mechanic tool maintenance इसमें। उसके बाद पेंटर, पेंटर में भी आपके painter general, domestic painter, industrial painter, इन सभी में आईटीआई मांगी गई है। नेक्स्ट यहाँ पर रेफ्रिजरेशन या एयर कंडीशनर, इसमें आपकी आईटीआई मांगी गई है। एयर कंडीशनिंग मैकेनिक इलेक्ट्रीशियन में या वायरमैन में या इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में, किसी में भी एक है तो चलेगा। Technician grade three trimmer, trimmer में आपकी आईटीआई मांगी गई है। Trade of tailor general, upholsterer matriculation, इसके तहत आपके अप्रेंटिसशिप कर रखी है। वेल्डर मैकेनिकल में आपकी आईटीआई मांगी गई है। वेल्डर हो, वेल्डर गैस और इलेक्ट्रिक हो, गैस कटर हो, स्ट्रक्चरल वेल्डर हो, welder pipe, welder TIG MIG, इन सभी में आईटीआई तो चलेगा। तो ये चालीस टाइप की जो टोटल पोस्ट हो चुकी है अभी फिलहाल आपकी बाईस पोस्ट बढ़ी है। और इसके नीचे आपको RRB wise बढ़ी हुई पोस्ट और पहले कितनी थी पोस्ट वो सारा विवरण, जैसे अहमदाबाद की आप बात करेंगे ना, ये कैटेगरी पहले अट्ठारह तक थी, अभी जो कितनी कैटेगरी में बढ़ी है तो इन कैटेगरी पहले जैसे कि अहमदाबाद में टोटल थी सात सौ इकसठ, अभी दो सौ चौवन यहाँ पर बढ़ी है तो ये हो चुकी हैं एक हज़ार पंद्रह। इसी प्रकार आप अपनी आरआरबी में देख पाएंगे। अजमेर की बात करें तो अजमेर में कितनी बढ़ी है, तो अजमेर में यहाँ पर पहले थी पाँच सौ बाईस, अभी आपको देखने को मिल रही है तीन सौ अठहत्तर बढ़कर नौ सौ हो चुकी। इसी प्रकार अन्य आप आरआरबी देखेंगे, बेंगलोर एक सौ बयालीस से बढ़कर अब हो चुकी है आपके एक सौ पंचानवे बढ़ी हैं तो तीन सौ सैंतीस हो चुकी हैं। नेक्स्ट भोपाल की बात करें तो भोपाल में कितनी बढ़ी है, भोपाल में पहले थी तीन सौ चार सौ बावन थी, ठीक है, अभी बढ़कर हो चुकी है भोपाल में बयासी सीट बढ़ी है तो पाँच सौ चौंतीस हो चुकी है। भुवनेश्वर की बात करेंगे तो एक सौ छः आपकी सोलह सीट ही महज बढ़ी है। नेक्स्ट आप बिलासपुर की बात करेंगे तो बिलासपुर में आपकी ओपन लाइन वाली बढ़ चुकी है, सात सीट बढ़ी है बिलासपुर में। नेक्स्ट चंडीगढ़, चंडीगढ़ में पहले थी एक सौ ग्यारह, अब हो चुकी है आपकी क्षेत्र बढ़ी है तो एक सौ सत्तासी हो गई है। चेन्नई की बात करें तो पहले थी यहाँ पर आपकी सात सौ आठ सौ तैंतीस थी, अभी कितनी बढ़ी है तो अभी यहाँ पर नीचे आपको चेन्नई में देखने को मिलेगी कि आपकी वैकेंसी अब अट्ठारह सौ तिरासी बढ़ चुकी है। बहुत ज़्यादा वैकेंसी चेन्नई में देखने को मिल रही बढ़ी हुई। पहले आप देखेंगे आठ सौ तैंतीस, अभी बढ़ गई है अट्ठारह सौ तिरासी और हो चुकी है सत्ताईस सौ सोलह। सबसे अधिक यहाँ पर वैकेंसी बढ़ती देखने को मिल रही है चेन्नई में। गोरखपुर में पहले दो सौ पाँच थी, अभी कितनी बढ़ी है तो अभी यहाँ पर दो सौ चौदह बढ़ी तो चार सौ उन्नीस हो गई। गुवाहाटी में पहले छः सौ चौबीस थी, अभी एक सौ चालीस बढ़कर सात सौ चौंसठ हो गई है। इसी प्रकार जम्मू श्रीनगर में देखेंगे तो पहले दो सौ थी, अभी आपके बढ़ गई है चार सौ तीस। जम्मू में भी अच्छी वैकेंसीज बढ़ी और सात सौ इक्कीस हो चुकी है। कोलकाता की बात करें तो पहले टोटल आपके पाँच सौ छः थी, अभी बढ़ गई पाँच सौ बानवे, तो एक हज़ार अट्ठानवे हो गई है। मालदा की बात करें तो पहले दो सौ पचहत्तर थी, अभी मालदा में बढ़ गई है आपकी टोटल सीट ग्यारह सौ, सॉरी ये मुंबई हो गया। मालदा में दो सौ अट्ठावन बढ़ी है तो दो सौ पचहत्तर हो गई। पहले मालदा में आपकी कितनी थी, मालदा यहाँ पर मिस्टेक हो रही, मालदा में बढ़ी नहीं एक्चुअल वैकेंसीज है, सेम एज इट इज़ है, पहले दो सौ पचहत्तर हैं, अभी भी दो सौ पचहत्तर अट्ठारह तक ही है ना। उसके बाद यहाँ पर अपन बात करते हैं मुंबई की। मुंबई में पहले बारह सौ चौरासी थी, अभी यहाँ पर पोस्ट बढ़ी है अट्ठारह सौ तिरासी हो चुकी है, पाँच सौ निन्यानवे बढ़ी। मुजफ्फरपुर में पहले और अब समान ही है एक सौ तेरह। उसके बाद पटना, पटना में भी नहीं बढ़ी है, दो सौ इक्कीस है। प्रयागराज, प्रयागराज में भी वैकेंसीज आपकी नहीं बढ़ी है, सेम है। उसके बाद रांची, रांची में भी नहीं बढ़ी, सिकंदराबाद में भी नहीं बढ़ी, और सिकंदराबाद में बढ़ी है, रांची में नहीं बढ़ी थी, ठीक है, रांची में नहीं बढ़ी, लेकिन सिकंदरा में पहले थी आपके सात सौ चौवालीस, अभी बढ़ गई है दो सौ पंद्रह, तो नौ सौ उनसठ हो गई है। सिलीगुड़ी में आपके नहीं बढ़ी है, सिलीगुड़ी में एक पोस्ट बढ़ी है, यहाँ पर एक जो ये वाली पोस्ट ऐड की है ना, तो इसमें आठ सीट बढ़ी तो इक्यानवे हो चुकी है। तो ये पूरे आरआरबी में बढ़ी हुई सीट के साथ आप देख पा रहे हो डाटा। तिरुवनंतपुरम में पहले दो सौ अठहत्तर थी और अभी भी दो सौ अठहत्तर ही है। अब नीचे इन्होंने पूरा विवरण दिया है कि टेक्नीशियन ग्रेड वन सिग्नल में पहले कितनी थी, ओपन लाइन एक हज़ार बानवे थी, और तो टेक्नीशियन ग्रेड थ्री में पहले कितनी थी, आठ हज़ार बानवे। तो पहले टोटल आरआरबी टोटल पोस्ट थी नौ हज़ार एक सौ चौवालीस, अभी यहाँ पर आपके टोटल पोस्ट बढ़ी है पाँच हज़ार एक सौ चौवन बढ़कर चौदह हज़ार दो सौ अट्ठानवे हो चुके हैं। तो ये पूरा नीचे ब्यौरा इन्होंने दे रखा है। तो इस टाइप से ये पूरा नया रूप ले लिया है इस नोटिस ने टेक्नीशियन भर्ती का। कोई भी आपके दिमाग में डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताएंगे। और न्यू कैंडिडेट है टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाना, इसकी सबसे पहले अपडेट वहां पर मिल जाएगी। और अभी तक टेक्स्ट बुक से जुड़कर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे तो बड़ी गलती कर रहे हो, आज ही ज्वाइन कर लेना। TTGK कूपन कोड यूज़ कर लेना। जिन्होंने Pass Pro ज्वाइन नहीं किया प्रीवियस ईयर के पेपर मिल जाएंगे। डेली मॉक टेस्ट दो, कमियों को सुधारो और अच्छे ढंग से तैयारी करो। अभी अपॉर्चुनिटी काफ़ी और दिन आपको मिलने वाले हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डेमो वीडियो देख लेना कैसे टेक्स्ट बुक Pass Pro ज्वाइन करना। मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।